आज हम करेंगे आर के लक्ष्मण की लिखी हुई story Iswaran the story teller. One night Mahendra woke up from his sleep and saw a dark cloudy form. एक रात महेंद्र नींद से जागा and saw a dark cloudy form, और उसने क्या देखा? एक काले रंग की आकृति। He broke out into cold sweat, एकदम से उसको ठंडा पसीना आ गया। Was it a ghost? क्या ये एक भूत था? The story was narrated to Ganesh by a young man Mahendra by name. ये जो स्टोरी थी ये गणेश को बताई गई थी बाय ए यंग मैन, एक युवा व्यक्ति के द्वारा, महेंद्र बाय नेम, जिसका नाम महेंद्र था। He was a junior supervisor in a firm which offered on hire supervisors at various types of construction sites, factories, bridges, dams and so on. Mahendra जो था वो एक जूनियर सुपरवाइज़र था एक कंपनी में, which offered on hire supervisor, जो कि क्या करते थे, सुपरवाइजर्स रखते थे यानी निरीक्षक रखते थे at various types of construction sites, कई जगह पर जहाँ पर उनका काम चल रहा होता था, जैसे कि कोई फैक्ट्री का, ब्रिज का, डैम का, बांध का एंड सो ऑन, और इसी तरह से अन्य कंस्ट्रक्शन साइट्स। कंस्ट्रक्शन साइट्स क्या होती है? जहाँ पर निर्माण कार्य चल रहे होते हैं। Mahendra's job was to keep an eye on the activities at the work site. Mahendra का काम था कि कार्यस्थल पर होने वाली गतिविधियों पर नज़र रखें। He had to keep moving from place to place every now and then as ordered by his head office. इस तरह से उसको एक जगह से दूसरी जगह पर जाना पड़ता था जैसे ही हेड ऑफिस से कोई भी ऑर्डर आता था, यानी ऑर्डर के अकॉर्डिंग उसको एक जगह से दूसरी जगह पर मूव करते रहना पड़ता था, जाना पड़ता था। From a coal mining area to a railway bridge construction site, जहाँ पर भी निर्माण कार्य चल रहा होता था, जैसे कि कोल माइनिंग, कोयले की खान के एरिया से रेलवे ब्रिज कंस्ट्रक्शन साइट, यानी जहाँ पर रेलवे पुल बन रहा है वहाँ पर भी उसको भेजा जा सकता था। From there after a few months, और वहाँ से कुछ ही महीनों बाद उसको कहाँ जाना पड़ता था? केमिकल प्लांट, रासायनिक प्लांट में, which was coming up somewhere, जो कहीं पर बनाया जा रहा था। He was a bachelor, वो एक कुंवारा था। His needs were simple, और उसकी ज़रूरतें भी साधारण थी। And he was able to adjust himself to all kinds of odd conditions, पर उसने अपने आप को इस तरह से रखा हुआ था कि वो किसी भी तरह की परिस्थितियों में अपने आप को ढाल सकता था। Whether it was an ill equipped circuit house or a makeshift canvas tent in the middle of a stone quarry. यहाँ तक कि चाहे वह कोई सभी सुविधाओं वाला सर्किट हाउस हो या पत्थरों की खानों के बीच में काम चलाऊ मोटे कपड़े का बना तंबू। But one asset he had was his cook Iswaran. उसके पास केवल एक ही मूल्यवान वस्तु थी और वो थी उसका रसोईया Iswaran. The cook was quite attached to Mahendra and followed him uncomplainingly wherever he was posted. और महेंद्र भी उससे बहुत ज़्यादा अटैच्ड था, अटैच्ड यानी उसको बहुत लगाव था उससे, एंड फॉलोड हिम अनकम्प्लेनिंगली, और बिना कोई शिकायत किए उसके साथ साथ वो चल पड़ता था जहाँ पर भी उसको पोस्टिंग मिलती थी, यानी जहाँ पर भी उसको कंपनी के द्वारा भेजा जाता था। He cooked for Mahendra, Mahendra के लिए खाना बनाता था, वॉश्ड his clothes, उसके कपड़े धोता था, and chatted away with his master at night, और रात को अपने मालिक से बातें भी करता था। He could weave out endless stories and anecdotes on varied subjects. इस तरह से वो बहुत सारी कहानियाँ किससे बना लेता था, कल अपनी कल्पनाओं में ही बहुत सारी कहानियों को वो बना देता था। Iswaran also had an amazing capacity to produce vegetables and cooking ingredients seemingly out of nowhere in the middle of a desolate landscape with no shops visible for miles around. एक और खूबी उसमें थी कि वो क्या करता था, सब्जियां उगा लेता था, सब्जियां उगा लेता था, खाने का बनाने का सामान पैदा कर लेता था। आसपास जब कोई नहीं होता था, यानी कोई मीलों तक दुकान नहीं होती थी या कोई इस तरह सुनसान सी जगह पर भी वो ये सारी चीज़ें अरेंज कर लेता था। He would miraculously conjure up the most delicious dishes made with fresh vegetables within an hour of arriving at the zinc shade shelter at the new work place. इसके साथ साथ वो जादुई ढंग से किसी भी नए कार्यस्थल के जिंक की चादरों के बने आश्रय स्थल में पहुंचने के एक घंटे के अंदर ताज़ी सब्जियों से बना हुआ कोई भी स्वादिष्ट व्यंजन जो है वो बना सकता था, बहुत ही अच्छी डिशेस तैयार कर लेता था। Mahendra would be up early in the morning, Mahendra सुबह जल्दी उठ जाता था, and leave for work after breakfast, नाश्ता करके वो अपने काम के लिए निकल जाता था। Carrying some prepared food with him, और साथ में खाने के लिए कुछ ले जाता था। Meanwhile Iswaran would tidy up the shed, wash the clothes and have a leisurely bath, pouring several buckets of water over his head, muttering a prayer all the while. अब महेंद्रा के काम पर जाने के बाद ईश्वरन जो था वो क्या करता था, शेड को यानी अपने घर को साफ करता था और उसके साथ साथ वॉश the clothes, कपड़े धो देता था, हैव ए लेजरली बाथ, और बहुत आराम से नहाता था, खूब सारी बाल्टियाँ अपने ऊपर डालता था, and अपने सिर के ऊपर बहुत सारा पानी डालता था, muttering a prayer all the while, और इस दौरान धीरे धीरे प्रार्थना भी बोलता रहता था। It would be lunch time by then, और इस तरह से ये सब काम करते करते उसको दोपहर का समय यानी दोपहर के भोजन का समय हो जाता था। आफ्टर ईटिंग, खाना खाने के बाद, he would read for a while before dozing off. कुछ समय के लिए वो पढ़ भी लेता था इससे पहले कि वो सो जाए। उसके बाद वो थोड़ी देर पढ़ता था फिर सो जाता था। The book was usually some popular Tamil thriller running to hundreds of pages. और ये जो किताबें वो पढ़ता था वो क्या होती थी, तमिल की कहानियाँ, तमिल में कहानियाँ होती थी या तमिल का कोई भी उपन्यास होता था, रोमांचक उपन्यास होता था। Its imaginative descriptions and narrative flourishes would hold Iswaran in thrall. यानी इसमें जितनी भी कल्पनाओं से भरी हुई यानी बहुत सारी चीज़ें बताई जाती थी, एंड नरेटिव फ्लोरिशेस और शानदार कहानियाँ इसमें बताई जाती थी जिनको पढ़कर ईश्वरन बहुत खुश हो जाता था। His own descriptions were greatly influenced by the Tamil authors that he read. इस तरह से उसकी अपनी जो बनाई हुई कहानियाँ होती थी वो इनको पढ़ पढ़ के ही इसने सीखी थी। When he was narrating even the smallest of incident, और जब भी वो कोई छोटी सी भी बात बताता था या छोटा सा भी कोई घटना बताता था, he would try to work in suspense and a surprise ending into the account. तो वो ट्राई करता था, कोशिश करता था कि उसमें सस्पेंस ले आए, यानी रहस्यमय उसको बना दे ताकि सामने वाले का इंटरेस्ट बना रहे। And a surprise ending into the account, और एंड तक वो क्या करता था, हैरानी वाला, जिससे सामने वाला हैरान हो जाए, इस तरह का अंत उसका बना देता था। फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण के लिए, instead of saying that he had come across an uprooted tree on the highway, he would say with eyebrows suitably arched and hands held out in a dramatic gesture. और जैसे कि वो सड़क पर जा रहा है और उसको रास्ते में सड़क पर कोई पेड़ गिरा हुआ मिला, तो वो कैसे उसको बताता था कि अपनी आंखों को एकदम से आईब्रोज को ऊपर की तरफ ले जाता था और हाथों को भी बहुत ही ड्रामेटिकल अंदाज में यानी नाटकीय अंदाज में ऊपर उठाकर कहता था, द रोड वाज डेजर्टेड, कि सड़क पर कोई नहीं था, सुनसान थी सड़क, and I was all alone, और मैं बिल्कुल अकेला था। Suddenly I spotted something that looked like an enormous bushy beast lying sprawled across the road. तभी मैंने क्या देखा, मैंने देखा कि सड़क के आर पार लेटा हुआ कोई बहुत ही झाड़ी जैसा जानवर था। I was half inclined to turn and go back, मैं चाहता था कि मैं वापस लौट जाऊं, but as I came closer I saw that it was a fallen tree with its dry branches spread out. जब जैसे ही मैं उसके नज़दीक गया तो मैंने देखा कि ये तो एक गिरा हुआ पेड़ है जिसकी सूखी हुई टहनियाँ फैली हुई हैं। Mahendra would stretch himself back in his canvas chair and listen to Iswaran's tales uncritically. इस तरह महेंद्रा जो था वो अपने कैनवस चेयर पर लेटा लेटा, अपनी कैनवस की कुर्सी को पे लेटा हुआ उसकी कहानियों को सुना करता था बिना किसी आलोचना के, यानी जैसे वो सुनाता था उसको चुपचाप से सुन लेता था। The place I come from is famous for timber, Iswaran would begin. और ईश्वरन कहता था कि जहाँ से मैं हूँ, यानी जिस स्थान से मैं आया हूँ, वहाँ वह अपनी इमारती लकड़ी के लिए प्रसिद्ध है। There is a richly wooded forest all around. उसके चारों तरफ बहुत ही घना जंगल है। The logs are hauled on to the lorries by elephants. और वहाँ पर लकड़ी के गट्ठों को ट्रकों तक किसके द्वारा लाया जाता है? एलिफेंट्स के, हाथियों के द्वारा। They are huge well fed beast. और वो कैसे हैं? बहुत ही बड़े बड़े अच्छी प्रकार से पोषित, यानी उनका अच्छी तरह से ध्यान रखा जाता है उन हाथियों का। When they turn wild even the most experienced mahout is not able to control them. और जब वो बिगड़ जाते हैं या वो जंगली बन जाते हैं तो बहुत ही अनुभवी महावत जो होते हैं, जो उनको संभालते हैं हाथियों को, वो भी उनको नियंत्रित नहीं कर सकते हैं। After this prologue Iswaran would launch into an elaborate anecdote involving an elephant. इस तरह से क्या करता था वो, इस भूमिका के बाद ईश्वरन एक हाथी के बारे में किस्सा कोई बताना शुरू कर देता था। One day a tusker escaped from the timber yard and began to roam about, stamping on bushes, tearing up wild creepers and breaking branches at will. You know sir how an elephant behaves when it goes mad. कहानी वो बताता है कि एक दिन क्या हुआ, एक एक हाथी लकड़ी के गोदाम से निकलकर भाग गया। Began to roam about stamping on bushes, और वो आवारा घूमने लगा, अंधाधुंध झाड़ियों को कुचलने लगा। Tearing up wild creepers and breaking branches at will, और इसके साथ जंगली बेलों को उखाड़ने लगा था तथा टहनियों को तोड़ने लग गया था। You know sir, आपको तो जैसे पता ही है श्रीमान कि जब कोई हाथी पागल हो जाता है और इस तरह से व्यवहार करता है, Iswaran would get so caught up in the excitement of his own story that he would get up from the floor and jump about stamping his feet in emulation of the mad elephant. वो अपनी कहानी को बताने में इतना खो जाता था कि खुद ही फर्श पर खड़ा हो जाता था और पागल हाथी की नकल करते हुए अपने पाँव पटकने लग जाता था। The elephant reached the outskirts of our town, breaking the fences down like matchsticks, he would continue. अपनी बात को जारी रखते हुए उसने कहा कि ये जो एलिफेंट था, ये जो हाथी था, ये हमारी जो शहर था उसके सीमा तक आ गया, पहुंच गया था। And breaking the fences down like matchsticks, और उसने जो बाड़ लगी थी वहाँ पर उनको इस तरह से तोड़ दिया जैसे माचिस की तिलियों को तोड़ा जाता है। It came into the main road, और ये मुख्य सड़क पर आ गया। And smashed all the stall selling fruits and muds, pots and clothes, और वहाँ पर जितनी भी दुकानें थी जो फ्रूट्स की थी, फलों की थी, मड पोट्स यानी जो बर्तनों की दुकान थी, मिट्टी के बर्तनों की दुकान थी और कपड़ों की दुकान, सबको उसने तहस नहस कर दिया था। अब people ran helter skelter in panic, लोग जो हैं अपने डर के मारे इधर उधर भागने लगे। The elephant now entered a school ground where children were playing, breaking through the brick wall. अब ये जो हाथी था दीवार तोड़कर स्कूल के मैदान में घुस गया जहाँ बच्चे खेल रहे थे। All the boys ran into the classrooms and shut the doors tight. सब बच्चे जो थे वो क्लासरूम्स में अब भाग गए and shut the doors tight, और उन्होंने दरवाजे कसकर बंद कर लिए। ये देखकर the beast grunted, जो हाथी था वो गुर्राया, जोर जोर से दहाड़ा एंड वॉन्डर्ड अबाउट, और इधर उधर घूमने लग गया, pulling out the football goal post, और उसने क्या किया, फुटबॉल के गोल वाले डंडे तोड़ दिए। Tearing down the volleyball net, और इसी तरह से वॉलीबॉल का जो नेट था, जाल जो था उसका, वो भी फाड़ दिया। Kicking and flattening the drum kept for water, और इसके साथ साथ पानी के लिए रखे गए ड्रम को ठोकर मारकर उसने क्या किया, चपटा कर दिया, फ्लैटन कर दिया। एंड अपरूटिंग the shrubs, और इस तरह से वहाँ पर जितनी भी पौधे थे उनको उखाड़ दिया। अब क्या हुआ कि meanwhile all the teachers and had climbed up to the terrace of the school buildings. From there they helplessly watched the depredations of the elephant. अब जितने भी टीचर्स थे, अध्यापक जो थे, वो स्कूल की बिल्डिंग की छत पर चले गए और वहाँ पर असहाय अवस्था में उस एलिफेंट के को देख रहे थे वो। There was not a soul below on the ground, कोई भी व्यक्ति नीचे मैदान में नहीं था। और the streets were empty, यहाँ तक कि गलियाँ भी खाली हो गई। As if the inhabitants of the entire town had suddenly disappeared, ऐसा लग रहा था कि शहर में रहने वाले लोग जो हैं वो अचानक कहीं गायब हो गए हैं। I was studying in the junior class at that time, मैं उन दिनों जूनियर क्लास में पढ़ रहा था। And was watching the whole drama from the roof top, और मैं ये सारा जो ड्रामा था, ये जो नाटक था, ये मैं छत से देख रहा था। I don't know what came over me suddenly, मुझे नहीं पता कि मुझे अचानक से क्या हुआ। I grabbed a cane from the hands of one of the teachers and ran down the stairs and and into the open. मैंने अपने एक अध्यापक के हाथ से छड़ी ली और नीचे स्टेयर से, यानी सीढ़ियों से नीचे एकदम से मैं कहाँ आ गया, मैदान में आ गया। The elephant grunted and menacingly swung a branch of a tree which it held in its trunk. और जो हाथी था उसने क्या किया, वो चिंघाड़ा और उसने खतरनाक ढंग से वृक्ष की टहनी को हिलाया और उसने अपनी जो उसने अपनी सूंड में पकड़ी हुई थी। It stamped its feet, उसने अपने पैर पैर जो थे वो पटके, kicking up a lot of mud and dust, और इस तरह से बहुत सारी मिट्टी और धूल को, कीचड़ को उछाल दिया। It looked frightening, ये बहुत ही भयभीत करने वाला था। But I moved slowly towards it, stick in hand, पर मैं धीरे धीरे उसकी तरफ बढ़ा और मेरे हाथ में छड़ी थी। People were watching the scene hypnotised from nearby house tops. लोग आसपास से देख रहे थे, अपनी अपनी घरों की छतों से खड़े हुए देख रहे थे और मंत्रमुग्ध हो गए थे। हिप्नोटाइज्ड यानी एक तक देखी जा रहे थे। The elephant looked at me red eyed, और एलिफेंट जो था, हाथी जो था, मुझे अपनी ला, लाल आंखों से देख रहा था। Ready to rush towards me, बिल्कुल तैयार था मेरी तरफ भागने को। It lifted its trunk and trumpeted loudly, इसने अपनी सूंड उठाई और मेरे को देखकर चिंघाड़ा। एट that moment, और उसी क्षण, I moved forward, मैं आगे की तरफ बढ़ा। And mustering all my force, मैंने अपनी सारी शक्ति जैसे इकट्ठी की। Whacked its third toe nail on the quick, और मैंने क्या किया, मैंने आगे की तरफ बढ़ा मैं और उसके पैर की तीसरी उंगली पर मैंने क्या किया, प्रहार कर दिया। The beast looked stunned for a moment. अब जो जानवर था यानी हाथी जो था वो कैसा लगा, हैरान लगा कुछ क्षण के लिए। Then it shivered from head to foot and collapsed. उसके बाद ये कांपा सर से लेकर पांव तक और गिर गया। At this point Iswaran would leave the story unfinished. और इस, इस पॉइंट पर, इस बिंदु पर आकर ईश्वरन जो है वो अपनी कहानी को पूरा नहीं करता था। एंड गेट अप मम्बलिंग, और मुंह ही मुंह में बोलता हुआ, धीरे धीरे बोलता हुआ, I will be back after lightening the gas and warming up the dinner. कहता कि मैं अपनी कहानी को बाद में पूरा करूँगा, पहले मैं गैस जलाकर भोजन को गर्म करके वापस आऊँगा। Mahendra who had been listening with rapt attention would be left hanging. और इस तरह से महेंद्र जो कि बहुत ही ध्यान से कहानी को सुन रहा था वो बीच में लटक जाता था। When he return, और जब वो वापस आता था, Iswaran would not pick up the thread of the story right away. तो जहाँ से उसने बात को छोड़ा था या कहानी को छोड़ा था वहाँ से शुरू वो नहीं करता था। Mahendra would have to remind him that the conclusion was pending. Mahendra को उसको बताना पड़ता था कि अभी कहानी का अंत रहता है। Well a veterinary doctor was summoned to revive the animal. तो वो कहता था हाँ, एक जानवरों का डॉक्टर को बुलाया गया उस एनिमल को यानी उस हाथी को होश में लाने के लिए। ईश्वरन वुड श्रग कैजुअली, और इस तरह से वो अपने कंधे उचकाकर लापरवाही दिखाता था। And two days later it was led away by its mahout to the jungle. दो दिनों बाद उसका महावत उसे जंगल में ले गया। Well how did you manage to do it Iswaran, how did you bring down the beast? ये तुमने कैसे किया ईश्वरन, और किस तरह से तुमने उसको पछाड़ने में कैसे सफल हो गए तुम? It has nothing, it has something to do with a Japanese art I think sir, karate और jujitsu it is called. I had read about it somewhere. It temporarily paralyses the nervous system you see. अब वो कहते हैं कि मैं, मेरा विचार यह है कि मैंने कुछ कराटे या जुजुत्सु जो है ये कहीं जिसके बारे में मैंने पढ़ा था कि हमारे नर्वस सिस्टम को क्या कर देता है, सुन कर देता है। तुमने देखा? Not a day passed without Iswaran recounting some story packed with adventure, horror and suspense. एक भी दिन ऐसा नहीं बीतता था जब वो कोई कहानी इस तरह की, यानी बहुत ही कैसी इंटरेस्टिंग, साहस, भय या रहस्य से भरी हुई, इनमें से कोई कहानी ना सुनाता हो। Whether the story was credible और नॉट, यहाँ तक कि चाहे वो कहानी विश्वसनीय होती भी थी या नहीं होती थी, पर उसको सुनानी होती थी। Mahendra enjoyed listening to it because of the table way in which it was told. Mahendra enjoyed listening to it, और महेंद्रा को मज़ा आता था इस सुनने में क्योंकि of the inimitable way in which it was told, क्योंकि जिस तरह से वो कहानी को शानदार ढंग से सुनाता था उसको सुनने में मज़ा आता था। Iswaran seemed to more than make up for the absence of a TV in Mahendra's living quarter. और इस तरह से उसको टीवी की भी ज़रूरत नहीं थी क्योंकि महेंद्रा इतनी अच्छी तरह से उसका एंटरटेनमेंट कर देता था। One morning when Mahendra was having breakfast, Iswaran asked, एक सुबह जब महेंद्रा नाश्ता कर रहा था तो ईश्वरन कह पूछता है, can I make something special for dinner tonight sir, कि क्या आज मैं कुछ विशेष डिनर, रात का भोजन बनाऊं श्रीमान? After all today is an auspicious day, क्योंकि आज बहुत ही शुभ दिन है। अकॉर्डिंग टू ट्रेडिशन, अगर हम देखें मान्यताओं के आधार पर, we prepare various delicacies to feed the spirits of our our ancestors today sir. तो हम अपने पूर्वजों को आज बहुत अच्छा स्वादिष्ट भोजन करवाते हैं। That night Mahendra enjoyed the most delicious dinner and complimented Iswaran on his culinary skills. उस रात महेंद्रा ने बहुत ही अच्छा स्वादिष्ट रात्रि भोजन किया एंड कॉम्प्लीमेंटेड, और ईश्वरन को कहा कि उसके खाना बनाने के जो गुण हैं बहुत अच्छे हैं। He seemed very pleased, वो बहुत खुश नजर आया, but unexpectedly launched into a most garish account involving the supernatural. पर उसने क्या किया, सुपरनेचुरल यानी भूत प्रेत के बारे में बातें वो करने लग गया। You know sir, this entire factory area we are occupying was once a burial ground, he started. उसने कहा कि क्या पता है आपको श्रीमान कि जहां हम रहते हैं, यह फैक्ट्री क्षेत्र जिसमें हम हैं, इसमें कब्रिस्तान होता था। और उसने ऐसा कहना आरंभ कर दिया। Mahendra was jerked out of the pleasant reverie he had drifted into after the satisfying meal. अब जो महेंद्रा था वो तो बहुत ही खुश था कि इतना अच्छा खाना मिला था उसको, पर एकदम से उसको जैसे झटका लगता है कि ये क्या इसने शुरू कर दिया। I knew on the first day itself when I saw a human skull lying on the path. कहता है कि मैं तो पहले दिन से ही जानता हूँ कि जब मुझे रास्ते में एक ह्यूमन स्कल यानी खोपड़ी मिली थी। Even now I came across a number of skulls and bones. अभी भी मुझे बहुत सारी हड्डियाँ और स्कल्स यानी खोपड़ी नज़र आती हैं, ईश्वरन ने ऐसा कहा। He went on to narrate how he sometimes saw a ghost at night. और वो बताता चला गया कि कई बार उसने क्या भी रात को भूत भी देखे हैं। I am not easily frightened by these things sir, I am a brave fellow. और साथ में ये कहा कि इन चीज़ों से मुझे डर नहीं लगता है श्रीमान, मैं तो एक बहुत ही साहसिक व्यक्ति हूँ। But one horrible ghost of a woman which appears off and on at midnight during the full moon. It is an ugly creature with matted hair and a shriveled face like a skeleton holding a foetus in its arms. अब वो कहता है कि श्रीमान जी मैं इन चीज़ों से जल्दी से नहीं डरता, मैं एक बहादुर व्यक्ति हूँ, लेकिन एक औरत का भयानक भूत जो कभी पूर्णिमा की रात को आधी रात के समय नज़र आता है, यह एक उसका अस्थि पिंजर जो है holding a foetus in its arms, उसकी बाहों में एक बच्चा भी होता है। Mahendra shivered at the description and interrupted rather sharply. अब जो महेंद्र जो इस सुन रहा था एकदम से कांपा और तेजी से बोला, तुम यू आर क्रेजी, तुम पागल हो Iswaran. There are no such things as ghost और स्पिरिट्स, ऐसी कोई चीज़ नहीं होती, भूत प्रेत कोई कुछ नहीं होता। It's all a figment of your imagination, ये तुम्हारी कल्पनाओं में ही है। Get your digestive system examined, तुम अपनी पाचन प्रणाली की जांच करवाओ। And maybe your head as well, और अपने सिर की भी। You are talking nonsense, तुम तो बिल्कुल ही बकवास कर रहे हो। He left the room and retired for the night, और उसने एकदम से वो कमरे से चला गया और सो गया। Expecting Iswaran to sulk for a couple of days, और उसे आशा थी कि ईश्वरन दो तीन दिन तक उससे नाराज़ रहेगा। But the next morning he was surprised, पर अगली ही सुबह उसको बहुत ही हैरानी होती है to find the cook as cheerful and talkative as ever, कि अभी भी वो रसोइया खुश नज़र आ रहा था और बातें कर रहा था। From that day on Mahendra for all his brave talk went to bed with a certain unease. Mahendra जो था उस दिन के बाद से कैसा हो गया, बहुत ही बेचैनी से सोता था। हालांकि वो बहुत ब्रेव टॉक करता था, बहुत साहस अब दिखाता था, पर फिर भी उसको बेचैनी होने लगी। Every night he peered into the darkness, और हर रात को वो अंधेरे में घूरता रहता था। Outside through the window next to his bed, trying to make sure that there was no movement of dark shapes in the vicinity. और ये कोशिश करता था कि अंधेरे में कोई हरकत तो नहीं है, यानी कोई है तो नहीं वहाँ पर। But he could only see a darkness with the twinkling lights of the factories miles away. पर उसको अंधेरा नज़र आता था जैसे अंधेरे का सागर नज़र आता था और मीलों दूर फैक्ट्री की टिमटिमाती हुई बत्तियां ही नज़र आती थी। He had always liked to admire the milk white landscapes on full moon nights. उसको हमेशा से वो प्रशंसा करता था किस चीज़ की? पूर्णिमा की रातों में आसपास के दृश्यों की दूध जैसी सफ़ेदी की तारीफ़ करना उसे सदा से ही अच्छा लगता था। But after hearing Iswaran story of the female ghost he avoided looking out of his window altogether when the moon was full. मगर ईश्वरन की नारी भूत की कहानी सुनने के बाद जब पूरा चांद होता था वह खिड़की के बाहर झांकने से भी डरता था। One night Mahendra was woken up from his sleep by a low moan close to his window. एक रात महेंद्र अपनी खिड़की के पास हल्की सी कराहट की आवाज़ सुनकर जाग गया। At first he put it down to a cat prowling around for mice. एक, एक बार उसने सोचा कि कोई बिल्ली चूहों की तलाश कर रही है। But the sound was too guttural for a cat. पर आवाज़ जो थी इतनी अधिक गले की निकली हुई थी कि बिल्ली की नहीं हो सकती थी। He resisted the curiosity to look out lest he should behold a sight which would stop his heart. अब उसने बाहर झांकने को अपनी जिज्ञासा को रोका ताकि कहीं कोई ऐसी चीज़ नज़र ना आ जाए जिससे उसकी दिल की धड़कन ही बंद हो जाए। But the wailing became louder and less feline. पर ये जो कराहने की आवाज़ है तीव्र होती चली गई और बिल्ली जैसी कम लगती थी अब ये आवाज़ उसको। तो उसने क्या किया, he could not resist the temptation, वो अपने आप को रोक नहीं पाया। Any more lowering himself to the level of the window sill he looked out at the white sheet of moonlight outside. There, not too far away, was a dark cloudy form clutching a bundle. Mahendra broke into a cold sweat and fell back on the pillow, panting. As he gradually recovered from the ghastly experience, he began to reason with himself and finally concluded that it must have been some sort of auto-suggestion and some trick that his subconscious had played on him. पर जब उसको अपने आप को वो रोक नहीं पा-, पाया तो उसने क्या किया, तो अपने आप को खिड़की किनारे तक नीचे करके बाहर चांदनी की, चांदनी की चादर को देखा। वहाँ अधिक दूर तक एक काली धुंधली आकृति थी जिसने एक बंडल पकड़ा हुआ था। महेंद्र को पसीना आ गया, एकदम से उसको देखकर पसीना आ गया एंड हाँफता हुआ वो पेंटिंग यानी हाँफना एकदम से पिल्लो पर सिराने पर गिर गया। एज ही ग्रेजुअली रिकवर्ड, और जैसे ही वो धीरे धीरे इस भयानक अनुभव, अनुभव से उभरा ही था तो उसने स्वयं को तर्क देना आरंभ कर दिया कि ये कुछ भी नहीं है किसी प्रकार का, कि ये कुछ ऐसी चाल होगी जो उसके, उसको डराने के लिए खेली जा रही है, यानी उसका खुद का ही मन उसको डरा रहा है, उसने ऐसा सोचा। By the time he had got up in the morning, जब वो सुबह उठा और हैड ए बाथ, और उसने नहाया। And come out to have his breakfast, नाश्ता करने के लिए बाहर आया। The horror of the previous night had faded had faded from his memory, और पिछली रात का जो भय था या डर था उसकी मेमोरी से, उसकी याद से गायब हो चुका था। Iswaran greeted him at the door with his lunch packet and his bag, और ईश्वरन ने दरवाजे पर उसका स्वागत लंच पैक कर उसके बैग से किया। Just as Mahendra was stepping out, Iswaran grinned and said, जैसे ही महेंद्रा बाहर जा रहा था ईश्वरन एकदम से मुस्कुराया और हंसा और कहा, sir remember the other day when I was telling you about the female ghost with a foetus in his its arm, you were so angry with me for imagining things. Well you saw her yourself last night. I came running hearing the sound of moaning that was coming from your room. तो एकदम से हंस के वो कहता है कि श्रीमान जी, क्या आपको वह दिन याद है जब मैं आपको एक भूत के बारे में बता रहा था जिसके हाथ में एक क्या है बच्चा था, तो आपने मुझ पर गुस्सा किया था फॉर इमेजिनिंग थिंग, कि मैं बेकार की कल्पनाएं करता हूँ। और well you saw her yourself last night, पर पिछली रात आपने खुद उसको देख लिया। I came running hearing the sound of moaning that was coming from your room, और आपके कराहने की आवाज़ें सुनकर मैं भागता हुआ आपके कमरे में कल रात को आया था। A chill went down Mahendra spine, एकदम से जैसे रीढ़ की हड्डी में उसके ठंड दौड़ गई हो महिंद्रा की, ऐसा फील हु, ऐसा फील हुआ उसे। He didn't wait for Iswaran to complete his sentence, उसने ईश्वरन की वेट नहीं की कि ईश्वरन अपनी बात पूरी करे। He hurried away to his office, वो तेज़ी से अपने ऑफिस के लिए, अपने दफ्तर के लिए निकल गया। And handed in his papers resolving to leave the haunted place the very next day, और उसने प्रार्थना पत्र दे दिया। वो उस हांटेड प्लेस को, उस भूत वाले जगह को छोड़ना चाहता था अगले ही दिन। ठीक है बेटा, thank you.